एक सिंगर के अलवम फेल हो जाने के बाद वो बहुत ही जादा अपसेट थी तो गिटारिस्ट के साथ उसने अफेर किया बाद में उसे पता चलता है कि गिटारिस्ट का एक डार्क सिक्रेट है और इस वज़े से सब घड़बड हो जाती है हलो फ्रेंट्स आज मैं आपको पलश है 2013 की एक ठ्रीलर हॉलिवड मूवी एकस्प्लें करने वाल हूँ एक बहुत अची ठ्रीलर है और हमेशा आपको आपकी सेट की एश पर रखेंगे तो चली एकस्प्लेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम देखते हैं कि एक लड़की को एक आदमेन चेर से बान कर रखा था वो चिला रही थी पर उसे छोड़ता नहीं उसके उपर उसने बहुत सारे स्टोन्स डाल दिये और जिन्दा उसे गाड दिया इसके बाद हमारी मेन गैरेक्टर हेली और उसका ब्रदर हमसे इंट्रोड्यूस होता है इन दोनों का एक फेमस ब्रैंड था हेली ने कहां कि बचपन से हमें म्यूजिक बनाना बहुत ही अच्छा लगता है वो एस टीम होकर बहुत ही अच्छा म्यूजिक बनाते हैं इसी वज़े से वो सक्सेस्पूल हो पाए इनका करियर बहुत ही अच्छे से चल रहा था तभी हेली कार्टर से मेली कार्टर एक जनरलिस था और ये दोनों एक दूसरे को बहुत ही ज़ादा पसन आये थे बहुत ही जल्दी जल्दी बात आगे बड़ी और एक दूसरे के साथ उन्होंने शादी भी कर ली थी हेली का ब्रदर कार्टर को उसका खयाल रखने के लिए गहता है वो दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे हेली को बच्चे भी हुए पर फिर भी अपने ब्रदर के साथ उसने अपना करियर मेंटेन रखा था एक दिन पार्टी में उसने कुछ ड्रग्स ले लिए और उस वज़े से उसकी डेथ हो जाती है हेली ने उसे बचाने की बहुत कोशिश किये पर उसकी भी कुछ भी कर नहीं पाई उसे लगा कि उसने अपने ब्रदर को अखिला छोड़कर एक नहीं लाइफ कर ली इस वज़े सो डिप्रेस्ट हो गया था ब्रदर के जाने के बाद किसी भी चीज में उसका मन नहीं लगता था बहुत सारे मन्द गुजर गये और उसी के बाद वो कुछ लिख पाई थी फानली अपने ब्रदर को डेडिकेट करने के लिए उसने बहुत सारे सौंग्स लिखे उसे पूछे जाता है कि तुमारे ब्रदर का प्लेश कोई ले पाई का हेली ने कहा कि हमने जिस गिटारिस को रखा है वो भी बहुत ही टैलेंटेड है पर मेरी ब्रदर की जगा कोई भी ले नहीं सकता इस गिटारिस का नाम था एंजो और हेली के मैनेजर को ये मिला था उनने लग रहा था कि उसे अलग लेवल पर लेका जा सकता है इंट्रू अच्छे से हुआ और सब लोग बहुत पॉजिटिव थे कि अल्बम सक्सेस्फुल होगा अलबम के प्रोपोशन के लिए हेली को अलग अलग जगा पर अपने फैमिली को छोड़कर जाना पड़ता है अपने ब्रदर की टेक्ट के बाद फैमिली से ज़रा दूर हो गई थी लोगों के लिए हेली ने जब ओल्ड सॉंग परफॉर्म किया तो उसे बहुत अच्छा रिस्पॉंस है फिर वो कहती कि नेक्स सॉंग मेरे मेरे ब्रदर के लिए रिडिकेट किया है यह उसके नए अलबम का था लोगों इने सुना पर इसके लिए कोई भी चेर नहीं आती अगर इसी तरीके से रिस्पॉंस मिला तो अलबम खतम हो जाएगा इसके बारे मेरे मेरे मैनेजर से बात कर दिया मैनेजर ने कहा कि सॉंग को कैच अप करने के लिए ज़ाद टाइम लगता है तब ही वहाँ पर एन्जो बोज गया उसे पुश करकर जल्दी से वहाँ से भाग जाते है जाकर बातरूम में और छुप गया हैली को डर लग रहा था तो एन्जो उसके साथ रूम तक आया वह अपने अलबम के रिव्यूज को लेकर बहुत ही ज़दा अफसेट थी तो एन्जो ने कहा कि तुम्हें जादा वरी करने की ज़रूत नहीं है इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता तुम्हारे मन में जो भी है यह सब कुछ तुम बात मुझे कह सकते हो तुम्हें रिलाक्सेशन की ज़रूत है हेली को उसने लेटा दिया और बहुत ही अच्छा मसाज करता है इसके बाद स्लोली स्लोली उसके साथ इंटिमेट होने लग गया सुबह हुई और हेली को कार्टर का खुआला आता है कल राज हो भी हुआ इस बात के लिए उसे बहुत ही गिल्टी लग रहा था वो अपने बच्चों से बात कर दिया फिर उसने कार्टर से बात किये पर कार्टर जरह अपने काम में बीजी है वो नोटिस करता है कि हेली रिलाक्स लगती है उसने उसे कहा कि अगर तुम जाओ तो ब्रेक ले सकती हो मुझे एक बुक डिल में लिए है और इसके बाद एक दो साल तक तुम्हें काम करने की जरूरत नहीं पड़ेगी हिली से मिलने के लिए फिर उसकी मैनेजर आती है उनका आलबम भिक नहीं रहा था तो रेकॉर्ड लेबल ने उसके पैसे भी कम कर दिये थे हिली बहुत ही डिस्टब होके मैनेजर से बुछती कि अब करना क्या पड़ेगा उसके पास बहुत सारे सोलुशन थे पर मैनेजर ने कहा सिर्फ एक बहुत ही अच्छा सौंग लिखो उसके पास सब कुछ ठीक हो जाएगा वो लिखने की बहुत कुछिश करती है पर उसके बाद वो एंजों के पास आके उसे वो एक माउंडन के पास लेकर जाती है माउंडन के ऊपर से एक पत्तर गिया वो डिरेक्ली अपना चाको निकाल लेता है उपर जो कोई भी होगा उसे वो धमकाने लग गया पर सिर्फ एक एनिबल वहा था इसके बाद वो पास वेट थे और हिली ने कहा कि मुझे एक अच्छा सौंग लिखना पड़ेगा उसके पास लेरिक्स तो है पर आगे का उसे कुछ समझ मिने आ रहा है एन्जो ने इस सौंग को अपनी दून दी और हिली को ये बहुत ही अच्छा रखता है उसके करीब आने लग गया और किस करने लगता है हिली ने कहा कि कर राध हम दोनों बहुत ही जादा ज़ंग थे हमारे बीच जो भी हुआ ये मैटर नहीं करता मेरी फैमिली है और मैं किसी को भी हर्ट नहीं करना चाहती है हिली फिर भी इस बात के लिए मना कर देती है हिली का नेक्षो होता है तो जिस फैन ने उसे हरास किया था उसका एक लेटर उसे मिला शो के बाद हिली अपने टीम से कहती है कि मैने और हिली ने बहुत अच्छा सॉंग लिख है इससे हम अच्छे से क्रियेट करेंगे और सब कुछ ठीक हो जाएगा रात में दोनों पार्टी करते हैं सॉंग लिखते हैं इसमें वो इंटिमेट भी हो गया है इसके बाद हिली घर पर आ दिया घर का डोल खुला था और अंदर से कुछ भी आवाज ने आ रही थी तो इस वज़े से वो डर गई वो अपने बच्चों के रूम में जाती है तो सब खेल रहे थे एक्च्वल में कार्टर ने हैली को इमेल किया था कि आज ज़रा तो इंटरू के लिए जा रहा है इनकी नाने भी आप बदल चुकी थी हैली बच्चों को नीचे ले कर गए और वो गहती कि मैंने तुम्हारे लिए प्रेजेंट्स लाए उपन करने के बाद तो रेलाइस करती है कि शाय तो होटेल रूम में रहे गए उसे एंजो का कॉल आता है उसने का मेरे बैग में तुम्हारे बच्चों की गिफ्स रहे गए थे हैली ने पूछा कि क्या तुम घर पर आ सकते हो पर एंजो अल्रेडी घर के बाहर था हैली ज़रा सप्राइज थी पर उसे अच्छा लगा था बच्चे बाहर आगए और गिफ्ट देखकर बहुत ही खुश थे है इसे स्टार्ट करने के लिए एंजो की हेल्प लेते है खेल्दे खेल्दे हैली का बच्चा एंजो को काट लेता है और इस वजजे से एंजो उस पर बहुत ज़्यादा गुसा हो गया वो भी उसे जाने के लिए कहती है रात में उसने बच्चों को सुलाया पर उनकी लाइफ में चल कहा रहा है इसके बारे में उसे कुछ भी आईड़ा नहीं था सुबह वही तो कार्टर घर बर बहुत चुका था उसके साथ सो रहा था इसके बाद उसके साथ इंटिमेट हो जाता है अगली दिन हेली की मैनेजर के साथ मिटिंग होती है वो जो म्यूजिक वीडियो बनाने वाले थे इसका सारा बज़े स्टूडियो ने काट लिया था अब इनके बाद सिर्फ हाफ बज़ेट है और इस पर न्यू सॉंग वो रिकॉड कर सकते है हेली डिमोटियोड होने लग गई थी तो उसके मैनेजर उस पर चिला कर उसे फिर से मोटिवेट कर देती है वो घर पर आई तो एंजो कार्टर के साथ मिल कर गिटार बज़ा रहा था सब पार्टी कर रहे थे हेली ने पुझा कि तुम यहाँ पर कर क्या रहे हो कार्टर ने कहा कि बच्चों का टॉट टूट कया था और एंजो ने उन्हें हेल्प कर दी गर पर एक गिफ्ट है जो उस फैन का था इस वज़े से हेली बहुत ही डिस्टब हो कि कि उस फैन को घर का पता भी पता है कार्टर कहता है कि जादा वरी मत करो हम उसे हेंडल कर लेंगे एंजो ने टमाटर लाए थे तो इससे वो डिनर बनाते है डिनर करते वाग कार्टर ने एंजो का एक लॉकेट नोटिस किया इसमें एन्सो ने हैली के hairs रखे थे ये उन्सकेले ज़रा suspicious होता है पुरा दिन इन्होंने साथ spent किया और राट में movie देख रहे थे हैली कहती कि मैं सोने के लिए जाती हूँ एन्सो ने कहा कि आप मैं निकलता हूँ उसे कहती कि तुम्हें यहाँ आना नहीं चाहिए था जल्दी से जल्दी यहाँ से चले जाओ तुम इस तरीके से मेरे साथ नहीं खेल सकते हैं एंजो हेली के पास आ जाता है और फिर दोनों इंटिमेट हो गए घर आने पर कार्टर जारा ठक गया था और हेली में जादा इंट्रेस नहीं दिखा था क्योंकि आजकल बहुत ही जादा काम कर रहा है अगली दिन हेली एंजो के घर पर उसे मिलने के लिए उसे कहती कि तुम इस तरीके से मेरी लाइफ के साथ इंटरफेर नहीं कर सकते उसने नोटिस किया कि एंजो के बोर्ट पर उसकी फोटोस लगाई हुई थी एंजो कहता है कि मैं एक फिल्म डारेक्टर भी हूँ तुमारी सॉंग को मैं ही डारेक्ट करूंगा उसने डारेक्ट की हुई शॉर्ट फिर्म उसने उसे दिखाए इसकी स्टोरी से बता चलता है कि एंजो की सिस्टर उसे बहुत तकलिफ दे दी थी एंजो ने उसे बदला रहने के लिए उसे चेर से पान दिया उस पर सारे स्टोंज गिरा दिया जिन्दा उसे उसने कार दिया यहीं मूवी के फर्स का सीन था हेली को उसका वक्त बहुत ही अच्छा लगता है उनके पास जादा पैसे भी नहीं थे तो इस वज़े से उन्होंने एंजो को हायर कर लिया हेली के साथ उसने एक बहुत ही नजदीक से वीडियो शूट किया कार्टर ने जब इस सब देखा तो उसे लग रहा था कि एंजो गे है तो इस वज़े से कोई भी ऑब्जेक्शन ने आता इनकी वीडियो बहुत अच्छी बनी थी तो सब लोग बहुत खुश दे है हेली की मैनेजर एंजो से बात करती है उसे कहती कि तुम्हें हेली और उसकी फैमिली की ज़रा स्पेस देना चाहिए हेली की पिल्स खतम हो जुगे थे तो डॉक्टर के पास आई डॉक्टर उसका सारा चेक अप करती है उन्हें पता चला कि हेली प्रेगनेंट है हेली एंजो को बात करने के लिए मैसेज करती है कार्टर ने अल्रेटी वेक्सिक टॉमी कर ली थी इसका मतलब है उसे कोई भी बच्चा हो नहीं सकता इसका मतलब है यह बेवी एंजो का था हेली ने सर्च किया कि वेसे टॉमी का failure rate क्या होता है कार्टर घर पर है और जब वो tablet देखता है तो इसके बारे में हेली को सर्च करता देख उसे सब कुछ पता चल गया हेली कहती कि मैं तुम्हें पता नहीं वाली थी ये एक miracle है और मैं भी एक बच्चा चाहती हूँ कार्टर जरा इस बात के लिए unsure था पर फिर भी इसे accept कर लेता है बाहर एक delivery man बच्चे की क्रीब लेकर पहुच जाता है कार्टर इस बात से गुसा हो गया क्योंकि सबसे last उसे पता चला है पर हेली ने कुसी को भी बताया नहीं था वो एंजो को call करती है और कहती कि तुम्हें कैसे बता चला मैंने तो तुम्हें बताया भी नहीं था एंजो कहता है कि ये सब चीज़े होती रहती है एंजो को हेली और कार्टर में जो भी बात हुई इसके बारे में पता था हेली इस बात से बहुत डर जाती है उसने फिर डारेक्ली अपने मैनेजर को कॉल किया उसे सारी चीज़े बता देती है मैनेजर ने कहा कि तुम डरो मत मैं लोयर से बात करूँगी और एंजो को तुमसे दूर रखूँगी सब कुछ ठीक हो जाएगा हिली कहती कि अलवम के फेल हो जाने के बाद में कोई भी सौंग लिख नहीं पा रही थे तो इसी वज़े से यह सब मुझे से गलती हो गए उसे बहुती बुरा लग रहा था हिली ने कार्टर को बताया था कि वो बेबी करीब उसके मैनेजर ने भेजी है यहाँ बर आते वक कार्टर और एनी में बात होई थी तो एनी ने कहा कि मुझे इसके बारे में कुछ भी पता नहीं है ये एक इशू हो सकता है पर मैनेजर के थी कि मैं सब को समाल होंगे कुछ भी वरी मत करो कार्टर ने हिली को कन्फरंट किया वो समझ चुका था कि बेबी एंजो का है लंज करते हो कार्टर को कॉल आया हिली की मैनेजर की डेथ हो गई थी उसका किसी ने murder किया है वो इस बात से बहुत upset हो जा दिया रात में घर के बाहर Carter अपना गुस्सा निकालने के लिए खड़ा खोद रहा था हेली को लगा कि Carter ने एंजो को हड़ कर दिया है तो help मागने के लिए वो neighbor के पास चली गए ने बर के घर में एंजो रह रहा था उसने कहा कि तुमारे बच्चों का खैल रखने के लिए मैंने यही पर घर ले लिया हेली बुश्ती कि हाँ के ओनर कहा गए एंजो ने कहा कि वो ट्रिप पर चले गए एंजो कहता है कि अब सब कुछ ठीक हो जाएगा हम अमारे बेवी को अच्छे से बढ़ा करेंगे कार्टर और एंजो में जगडा हुआ था तो इसी वज़े से कार्टर उसके लिए कवर खोल रहा था गर में हेली को बेवी के आवाज आने लगके वो जाकर देखती है तो हावर बेवी मोनिटर्स थे हेली की घर में जो भी चल रहा था इस सब कुछ एंजो सुन पाता था उसने घर में बहुत सारे कैमेरेज भी लगाए हुए थे रूम में हेली ने उसके पागल फैन की हेंड़ाइटिंग भी देखी हेली को डराने के लिए सारे गेर्ज भी एंजो भी भेज रहा था हेली समझ गए कि एंजो पूरी तरीके से साइक हो है और उससे यहां से बाहर निकलना पड़ेगा उसकी सारी बातों में हाव में हाव मिलाती है कहती कि मैं ज़रा डर गई थी पर मैं अब तुम्हारे साथ रहने के लिए पूरी तरीके से रेडियो उसने कहा कि मुझे बात्रूम यूज करना है बात्रूम में जाने के बाद वो नोटिस करती है कि ओनोर को एंजो ने मार दिया था वो बहुत ही ज़ादा डर के जल्दी से वहाँ से खिड़की खोल कर वो बहार निकल जाती है जंगल से भागते भागते हो घर तक आके जो ग्रेव कार्टर बान रहा था उसी में उसे बान कर रख दिया गया था हेली उसे देखकर छुड़वाने के कोशिश करती है तभी हेली की नानी वहाँ पर आके उसे हल्प मांगती है पर नानी वहाँ से चली गए यह नानी एक्च्वल में एंजो की मदर थी उसे सब चीजों को लेकर हल्प कर रही थी हेली ने कार्टर को अकेले ही बाहर निकलने के लिए हल्प किये तब इना नहीं हेली के बच्चों को लेकर जा रही थी वो कार में बैट पाती तब हेली ने उसे नोटीस कर लिया वो जल्दी से भागे उसके सर पर जोर से मार कर उसे बेहोश कर देती है हेली का बीचा करते हो है हेंजो भी बहाँ पर पहुँच गया वो कार्टर को बहुत मारता है हेली कार्टर को बचाने के लिए उस पर छबक पड़ती है हेली ने उसे मारते होगे कहा मैं तुम्हारा विबी होने नहीं दूंगी एंजो गुस्ता होकर उसे पत्था से मार डालने की कोशिश करता है एंजो ने कहा कि मेरी मदर सारे बच्चों को समा लेती और हम दोनों फ्री होते हैं फाइट में हिली नोटिस करती है कि एंजो के पास उसके ब्रदर किरींगे इसके वारे में एंजो ने कहा कि मैं तुम्हारे ब्रदर से बहुत प्यार करता था पर उसने कभी भी मुझे accept नहीं किया मेरे पास कोई भी choice नहीं थी इस वज़े से मुझे उसे मारना पड़ा मैं जब तुम्हारे साथ था तो तुम भी मुझे से प्यार करती थी हेली इस बात से बहुत ही ज़ादा गुस्सा होगे वो plant को water करने का pipe लेती है तब ही कार्टर उसे कोई भी बात नहीं कर रहा था वो sad होकर जाने लगे पर कार्टर उसे रोक लेता है उसने उसे finally माफ कर दिया था इसी के साथ ये movie end हो जाती है अगर आपका explanation चलागा तो प्लीज इसे like और comment जरूर कर दीजेगा ये बहुत सारी movies लेकर आते रहे था तो प्लीज इस channel को subscribe कर दीजे और bell notification icon दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगी और इने movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखे